तन और मन और धन, आगे और मत रोकना फिर। तो जहां दोनों पदों के मध्य ही आना चाहिए, अंत में नहीं। अब यहां पर मैंने कहा पत्र पुष्प फल, बोलो क्या होगा? पत्र और पुष्प और और फल के आगे और नहीं जोड़ना है। आप यूं नहीं कह सकते पत्र पुष्प और फल, ये वाक्य में कह सकते हो आप, लिखने में लिख सकते हो, लेकिन जब आप योजक चिन्ह का, जितने योजक चिन्ह का प्रयोग होता है, दूसरी बात जो यह कहा जाता है कि जिन दो पदों के मध्य योजक चिन्ह का प्रयोग हो वहां पर द्वंद्व होता है। बड़ी बात बता रहा हूं परीक्षाओं में आने वाली। जो ये कहा जाता है कि द्वंद्व समास वहां पर होता है जहां पर योजक चिन्ह आता है, यह बात सही है, लेकिन पूरी तरह से सही नहीं है। अश्वत्थामा मारा गया नर हतो वा कुंजर, आधा सत्य था आधा झूठ। अब यहां पर देखो योजक चिन्ह का प्रयोग होता है, वहां पर पहली बात तो केवल द्वंद्व नहीं होता, वहां पर कोई और समास भी हो सकता है, तत्पुरुष समास भी हो सकता है। जैसे मैंने एक शब्द लिया उन्नत, क्या लिया बोलो? उन्नत, और एक शब्द लिया अवनत, क्या लिया बोलो? अब परीक्षक क्या करता है, इन दोनों को मिलाकर के एक शब्द आपको देता है उन्नतावनत, क्या देता है बोलो? अब मुझे बताओ इसके अंदर कहीं नीचे वाले में विग्रह दिखा, योजक चिन्ह, अरे योजक चिन्ह नहीं है, योजक चिन्ह नहीं है तब भी, योजक चिन्ह नहीं है तब भी यहां पर क्या हुआ, संधि हो गई। क्या हो गई बोलो? बात ध्यान रखो कि योजक चिन्ह आता है वहां पर द्वंद्व हो सकता है, लेकिन जहां पर योजक चिन्ह आए वहीं द्वंद्व होगा, ये बात गलत है। ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं, जैसे बहुत सारे उदाहरण हैं जिसमें ये ध्यान रखो। तो इसलिए से उन्नता, ये 2013 पटवारी में पूछा गया प्रश्न है, उन्नता अवनत क्या है? तो समास कौन सा है? द्वंद्व समास है। विग्रह क्या करोगे? उन्नत और अवनत। उन्नत और अवनत में आपसे ये पूछ लूं कि इसमें से दोनों में से, तीनों में से कौन सा समास है द्वंद्व में, बोलो कौन सा है? है? कौन सा है बोलो? इतरेतर नहीं हो सकता, क्योंकि उन्नत का विलोम शब्द क्या होता है बोलो? अवनत होता है। उन्नत का विलोम शब्द क्या होता है? बात समझ में आ गई क्या? तो यहां पर इतरेतर नहीं होगा, जहां पर विलोम शब्द का अर्थ भाव दे वहां पर क्या होना चाहिए? वैकल्पिक। और वैकल्पिक वाले सम, शब्दों में, समस्त पदों में विग्रह करते समय हम उन दोनों, हमें दोनों या उन दोनों पदों के मध्य या तो या का प्रयोग करना चाहिए या फिर अथवा का प्रयोग करना चाहिए। बाकी यदि आपको वाक्य में प्रयोग करके दे दे तो फिर आप अपने हिसाब से जो भी विकल्प आए उसके अनुसार से आप उसको विकल्प को चुनने में स्वतंत्र हैं, ये ध्यान रखिएगा। अब यहां पर यह बात बता देना चाहता हूं, अब मुझे ये बताओ कि ये दो दोनों समास है, कौन कौन से? द्वंद्व में इतरेतर द्वंद्व और वैकल्पिक द्वंद्व, क्या आप कर सकते हो, हां या ना? बोलो। जितने भी बच्चे हैं ध्यान दे, दे दीजिएगा, जितने भी संज्ञाएं हैं या संज्ञाएं हो, संज्ञा बन सकता है कोई शब्द, तो वहां पर इतरेतर द्वंद्व होगा। वैकल्पिक द्वंद्व वहां होता है जहां पर विलोम शब्द का भाव होता है। क्या है बोलो? हमारी एक परंपरा जिसको हमने गलत परंपरा डाल दी, छोटे बच्चों को समझाने के लिए विपरीत विपरीत अर्थ वाले शब्द जिसको हम विलोम शब्द कहते हैं, हमने शुरू से प्राथमिक कक्षाओं में ये विद्यार्थी को पढ़ाना शुरू कर दिया कि माता का विलोम शब्द पिता होता है, भाई का विलोम शब्द बहन होता है। एक तो बहन शब्द गलत होता है, शुद्ध शब्द क्या होता है? बहन। मुझे समझ नहीं आता कि जैसे दिन और रात अलग अलग है, जैसे सुख और दुख अलग अलग है, दोनों विपरीत दिशाएं हैं। माता का विलोम शब्द पिता नहीं हो सकता, पिता का विलोम शब्द माता नहीं हो सकता, भाई और बहन विलोम नहीं है, ये विपरीत लिंगी है। क्या है बोलो? लेकिन अब हम दुर्भाग्य से इनको क्या मानने लग गए, इन शब्दों को विलोम शब्द क्या मानने लगे? अरे माता और पिता तो जीवन का एक जो रथ है उसके दो पहिए हैं, वो विलोम कैसे हो गए? वो तो विलोम तो नहीं हो सकते, ये विपरीत लिंग वाले हो सकते हैं। चाचा का चाची विलोम नहीं हो सकता। और विशुद्ध रूप से यदि आप विलोम की बात करोगे तो इस प्रकार के शब्दों को कोई विद्वान व्यक्ति जो है वह विलोम नहीं कहेगा, ये ध्यान रखिएगा। लेकिन अब प, प, परीक्षा की दृष्टि से आपको विकल्प देखना है और वहां पर अडामेंट मत होना कि नहीं साहब हम तो ये करने वाले नहीं हैं, क्योंकि परीक्षा में कुछ चीजें ऐसी होती है जो कालिक होती है, जो अधुनातन होती है, जो पास होने के लिए होती है, वो जिंदगी चलाने के लिए नहीं होती। आगे कौन सा समास बच गया बोलो? समाहार। क्या बच गया बोलो? बच्चों एक समाहार द्वंद्व देखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है। समाहार द्वंद्व का मतलब क्या है? जब एक पद के साथ लिखिएगा आया दूसरा पद ऐसा हो जिससे पहले पद की तरह की, पहले पद की तरह या पहले पद के साथ पहले पद के अर्थ के समान बोध होता है, वहां पर समाहार द्वंद्व होता है। जब एक पद के साथ आया हुआ दूसरा पद कोई ऐसा हो जिससे पहले पद का जो अर्थ था उसी प्रकार की कोई अन्य वस्तु का बोध भी हमें होता हो, तो वहां पर कौन सा होता है बोलो? समाहार द्वंद्व। कौन सा होता है बोलो? समाहार द्वंद्व। यहां पर जो बात ध्यान रखने योग्य है कि उसी प्रकार की अन्य वस्तुओं का बोध भी होता हो। किसका? जैसे मैंने एक शब्द लिखा, पहला शब्द लिखता हूं आपके सामने, मैंने लिखा भूत प्रेत। क्या लिखा बोलो? अब यह सत्य है कि जो भूत है वही क्या है? प्रेत है। लेकिन भूत प्रेत शब्द का आशय क्या है बोलो? मैंने कहा कि वह स्थल भूत प्रेतों से युक्त है, तो जो भूत का जो अर्थ था उस अर्थ से जो उन वस्तुओं का बोध हो रहा था उसी प्रकार की अन्य वस्तुओं का बोध किससे हो रहा है? प्रेत से। किससे हो रहा है? तो भूत प्रेत का पहले तो विग्रह सुन लो। विग्रह होता है भूत प्रेत इत्यादि। बोलो क्या होता है? समास का नाम द्वंद्व है, लेकिन द्वंद्व में पूछ ले कि कौन सा द्वंद्व है तो बोलो कौन सा है? समाहार द्वंद्व है। और ऐसा ही जैसी जो परीक्षाएं जो हैं, जो आगे आने वाली हैं, ये ध्यान रखिएगा, इस प्रकार के शब्दों की भरमार आपको वहां पर मिलेगी। इस प्रकार के प्रश्नों का स्तर जो है वो यही है। अब भूत प्रेत का मतलब क्या हुआ भाई? भूत है, प्रेत है, यक्ष है, राक्षस है, जिन है, छोटे छोटे जितने भी भूत और भूतनिया जो है वो सारे के सारे किस पद में आते हैं बताओ? भूत प्रेत में। किसमें आते हैं? समाहार का मतलब क्या हुआ? समूह। क्या हुआ बोलो? पहले पद के साथ में कोई दूसरा पद ऐसा जुड़ जाए जिससे उस पहले पद की तरह की अन्य वस्तु के समूह का बोध होता है, तो वहां पर क्या होता है बोलो? समाहार द्वंद्व। क्या होता है बोलो? जैसे मैंने एक शब्द लिखा भय निद्रा आहार मैथुन। क्या लिखा बोलो? भय निद्रा आहार मैथुन। तो यहां पर देखो, ये ध्यान रखो, भय का मतलब डर होता है, निद्रा जानते ही हम, आहार खाना पीना होता है, मैथुन काम क्रीड़ा होती है।
संस्कृत में नीति शतक में लिखा गया, भय निद्रा आहार मैथुनम सामान्यम एतत् पशुभिर्नराणाम, धर्मो ही तेषाम अधिको विशेषो धर्मेण हीनाः पशु भी समानाः। दसवीं कक्षा में आप लोगों ने पढ़ा होगा। हालांकि आप लोगों ने दसवीं हमसे पहले कर ली थी तो आपको शायद भूल भूल गए होंगे, लेकिन फिर भी दसवीं कक्षा में, नौवीं कक्षा में ये आम श्लोक है जिसका पाठ शिक्षक करवाते हैं। कहते हैं कि भय, निद्रा, आहार और मैथुन ये चार चीजें पशु सृष्टि में और मनुष्य सृष्टि में समान है। यदि हम भी इन चीजों तक ही सीमित रहे, खाना पीना, उठना बैठना, सोना, काम क्रीड़ा तक, तो हम हम में और पशु में कोई अंतर नहीं है। इसलिए कवि आगे कहता है कि धर्मो ही तेषाम अधिको विशेषो, धर्म ही मनुष्य में, धर्म नामक तत्व ही मनुष्य में अधिक है जो विशेष है। धर्मेण हीना पशु भी समाना, जो धर्म से रहित मनुष्य हैं वो किसके समान है बताओ? पशुओं के समान है। तो ये चार प्राणियों के चार प्रकार की प्रकृति है, गुणों का बोध हो रहा है। लेकिन भय निद्रा आहार मैथुन का विग्रह करोगे, भय निद्रा आहार मैथुन के आगे क्या लगा दोगे? इत्यादि। इस प्रकार के और भी जो धर्म जो प्राणियों में पाए जाते हैं, मेरी बात को, मेरी भाषा को, मेरे शब्द का ध्यान दीजिएगा। इस प्रकार के धर्म मानी कि भय निद्रा आहार और मैथुन सदृश अन्य जो धर्म हमारे अंदर समाहित हैं, उसका नाम क्या हो गया? भय मुद्रा, भय निद्रा आहार और मैथुन। इसी प्रकार से बहुत सारे शब्द और हो सकते हैं। जैसे मैं कहता हूं कि साहब ये गांव तो जो है वो सेठ साहूकारों का है, सेठ भी वही है, साहूकार भी वही है, तो ये ध्यान रखो सेठ साहूकार इत्यादि। क्या होगा बोलो? इसी प्रकार से एक जो है ना आप शब्द लगते हो कपड़े लत्ते, क्या है बोलो? मुझे एक बात बताओ, कपड़े तो आप हमेशा लाते हो लेकिन लत्ते कभी लाए हो क्या? तो विग्रह क्या होगा? अब अब सुनो, हमारी भाषा में कुछ ऐसे शब्द हैं जिसको बहुत सारे लेखक, बहुत सारे व्याकरण आचार्य यह कहते हैं कि निरर्थक शब्द, एक सार्थक आ जाए दूसरा निरर्थक आ जाए, वहां पर द्वंद्व समास होता है। मैं उन सभी से ही पूछना चाहता हूं कि भाषा में कोई भी शब्द निरर्थक, यदि शब्द नाम मैंने दे दिया तो शब्दार्थौ सहितौ काव्यम वागर्थौ विव संप्रक्तौ वागर्थ प्रतिपतयः। भाई जहां पर शब्द है वहां पर तो अर्थ उसी प्रकार है जैसे शिव और पार्वती दोनों अलग अलग नहीं है, अर्धनारीश्वर है, वो दोनों साथ ही रहते हैं। वैसे ही जहां पर शब्द नाम दे दिया मैंने किसी का तो उसका अर्थ नहीं हो, ऐसा संभव नहीं है।
वो अलग बात है कि यमक अलंकार में कुछ कवि अपनी अलौकिक चमत्कारिक चमत्कारिक प्रतिभा से कुछ ऐसे शब्दों को गढ़ लिया करते हैं जिनका कहते हैं कि वहां पर कोई अर्थ नहीं है, लेकिन बाहर बाजार में तो अर्थ है उसका। तो ध्यान दीजिएगा, ये लिखना बंद कीजिएगा कि भाई किसी शब्द का अर्थ जो है वो शब्द है तो अर्थ है, ये ध्यान रखिएगा। बिना शब्द आ गया तो वहां पर अर्थ रहेगा ही रहेगा, ये ध्यान रखो। जैसे सूर्य आ गया तो बादल हमारी आंखों के सामने आया है, सूर्य के सामने आने की बादल की क्षमता नहीं है, तो हम उसका अर्थ देख नहीं पा रहे हैं। कैसे? अब आप आप इस लत्ते शब्द को कुछ वैयाकरण जो है वो निरर्थक कहते हैं, नहीं। आप आप सोचिए, आपसे कोई पूछता है भैया कहाँ गए कि बाजार गए, और आप कहते हो क्या लाए, आपसे पूछते हैं क्या लाए, आप क्या बोलते हो? कपड़े लाया। क्या लाया? अब कपड़े लाया तो इसका मतलब और कुछ भी नहीं लाए, आप क्या लाए बोलो। और मैं कपड़े के साथ में लत्ते भी बोल दिया तो बोलो क्या है? कपड़े के जैसी और सामग्री भी मैं लेके आया हूं, ये इसका अर्थ है। तो लत्ता शब्द कैसे निरर्थक हो गया? लत्ते शब्द। आप जब मिलते, मैं समार्थ बंद की बात कर रहा हूं, आप जब लोग आपस में मिलते हो तब क्या क्या कहते हो कि यार चाय वाय पी ले, क्या पी ले? अब आप बाहर खड़े हैं, आपका मित्र बड़े दिनों से आपको मिला है, और जैसे ही आपका सामीप्य संबंध और सन्निकर्ष उससे होता है, आपकी आंखें जैसे ही उसको देखती है और आप कहा उठते हैं कि बंधु आओ चाय वाय पी लो। क्या पी लो? अब आप मुझे बताओ कि आपने किसी भी आदमी को कभी वाय पिलाई क्या? लेकिन क्या हो क्या रहा है कि चाय के साथ वाय पिलाने का मतलब क्या है? जब आप कहते हो कि चाय पी ले तो उस आदमी को क्या लगता है आपके मित्र को कि इतने दिन से मिल, मिला हूं और निष्ठुर केवल क्या पिला रहा है, चाय पिला रहा है। जब इसके साथ में आप वाय शब्द का प्रयोग कर देते हैं तो इसका मतलब क्या हुआ कि चाय वाय इत्यादि, वाय बोलते ही उसके दिमाग में कुछ और आशाएं प्रज्वलित हो जाती हैं कि भैया इसके साथ में कुछ और भी मिलने वाला है, है ना। बादाम मिले, काजू मिले, नमकीन मिले, जो भी बिस्किट मिले, जो भी आपके घर का सामर्थ्य है और सामर्थ्य के अनुसार उसको सामने आप रखोगे, बोलो हाँ या ना। तो वाय शब्द ने क्या किया, इस चाय जैसी और सामग्री थी उस प्रकार की अन्य प्रकार की जो वस्तुएं थी उसका भी बोध करा दिया। बोलो कौन सा समास हो गया? द्वंद्व। क्या हो गया? देखिए ग्रामीण क्षेत्र में आज भी जब लोग मिलते हैं तब क्या पूछते हैं, बोलो जी आपके बाल बच्चे कैसे हैं? मुझे यह समझ नहीं आता कि बच्चे तो ठीक है कैसे हैं, लेकिन बालों से उसको क्या मतलब है कि बाल कैसे हैं।
लेकिन यहाँ पर बाल बच्चों का अर्थ है कि भाई पूरे परिवार को एक ही शब्द में निपटा दिया कि बाल बच्चे कैसे हैं, बाल बच्चे इत्यादि। बोलो क्या होगा? तो इस प्रकार समाहार द्वंद्व होता है। कुछ लोग रोटी के साथ में क्या खिलाते हैं? हुँ? रोटी के साथ में क्या खिलाते हैं? आपकी बात तुम्हारी मान लेता हूँ। रोटी के साथ में क्या खिलाते हैं? बोटी खिलाते हैं। क्या खिलाते हैं? बहुत ध्यान से पढ़िएगा, ये ध्यान रखिएगा, ये जितने भी जो ये मैं अवलंबन जिन जो ले रहा हूँ वो परीक्षा की दृष्टि से बड़े महत्वपूर्ण है, ये ध्यान रखिएगा। तो मैंने कहा कि रोटी वोटी, क्या बोला बोलो? और आप यदि पश्चिमी राजस्थान में चला चले जाते हो तो वहाँ पर एक शब्द है रोटी सोटी, क्या है बोलो? अब आपसे कोई मिलता है और आप जब यह कहते हो कि आओ रोटी खा लो, तो कितना ओछा शाक लगता है साहब, क्या रोटी की बात कर रहे हैं यार, भिखारी हूँ क्या, और केवल रोटी खिलाते हो क्या बोलो? अब आप ये भी नहीं कह सकते कि रोटी खा लो, सब्जी खा लो, मिठाई खा लो, आइसक्रीम खा लो, ऐसा भी ऐसा लगता है कि किसी दुकानदार के आ गया हूँ क्या। इन सभी शब्दों को जो रोटी के साथ में जो अन्य भोज्य सामग्री है, उन भोज्य सामग्री का बोध कराने के लिए मैंने एक शब्द का प्रयोग किया, बोलो क्या? वोटी का। किसका किया? तो वोटी कहने से क्या हुआ, रोटी के साथ जो अन्य जुड़ी हुई सामग्रियाँ, जैसे भूत के साथ प्रेत कहने से भूत के साथ जितने भी संलग्न चीजें हैं वो सब उसमें समाहित हो गई। उसी प्रकार सोटी कहने, अब यदि मैं इसका रूं रोटी, तो वोटी तो हमने कभी किसी को खिलाई नहीं, लेकिन इसका मतलब है बोलो क्या, रोटी वोटी इत्यादि। ऐसा नहीं हो सकता है भाई देखो सरसों का साग भी है, दाल भी है, पनीर भी है, ये भी है, वो भी है, ऐसा संभव नहीं है। अब यदि इस रोटी और सोटी का लें तो रोटी सोटी इत्यादि कर दो, क्या कर दो? अब इसका वास्तव में अर्थ ले तो हमारे राजस्थान में एक सोटा होता है, आप सोटे को जानते होंगे। तो इसका मतलब यदि वास्तव में उस शब्द के उस हम अभिधा अभिधेयार्थ पे जाएँ, मूल साक्षात संकेतित अर्थ पे जाएँ, तो इसका मतलब क्या हुआ, पहले रोटी खा और फिर, लेकिन कुल मिला करके इसके साथ में क्या है बोलो, समाहार द्वंद्व है। क्या है बोलो विद्यार्थियों, तीन प्रकार का द्वंद्व होता है, पहला इतरेतर है, फिर वैकल्पिक है और फिर क्या है, समाहार है। और इन तीनों ही प्रकार के द्वंद्व का एक बड़ा जो नाम है बोलो क्या है, द्वंद्व है। मैं द्वंद्व समास को समाप्त करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि द्वंद्व समास से कोई भी प्रश्न आपके जीवन में आया तो आप उसको कर सकते हो, बोलो हाँ या ना। लेकिन एक साथ में और बात बताना चाहता हूँ कि जहाँ पर लिखिएगा पूर्व पद संख्यावाचक हो तथा उत्तर पद संज्ञावाचक हो, वहां पर द्विगु समास होता है। परंतु जिस समस्त पद का पूर्व एवं उत्तर दोनों ही पद संख्यावाची हो, वहां पर द्विगु न होकर इतरेतर द्वंद्व समास होता है। जहां पर पूर्व पद संख्यावाचक हो और जहां पर उत्तर पद जो है वो संज्ञावाचक हो, वहां पर कौन सा समास समास होता है? द्विगु समास। आगे वाला वही पढ़ेंगे। लेकिन जहां पर समस्त पद का पूर्व और उत्तर ये दोनों ही पद जो है वो संख्यावाची हो जाए तो हो जाता है, तो वहां पर क्या नहीं होता है और क्या होना चाहिए बोलो? इतरेतर द्वंद्व होना चाहिए। इस बात को मोस्ट कीजिएगा, बहुत बार परीक्षाओं में पूछा गया है। तो इसका मतलब ये हुआ कि संख्यावाची पदों में एक से लेकर नौ तक कोई समास नहीं होता, और ऐसी संख्याएं जिनके अंत में शून्य और नौ हो, वहां पर भी कोई समास नहीं होता। जैसे देखिएगा, एक हिंदी में लिखता हूं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छ, सात, आठ। एक तो ये नौ नहीं होता है, नौ होता है, और दस और दस दोनों चलता है, लेकिन हिंदी में हमें ये दस लिखना चाहिए। ये ध्यान रखो, ये वाला जो दस है वो तत्सम है और ये दस जो है वो तत्सम है, दोनों में ये अंतर है, बहुत महत्वपूर्ण चीज है। और ऐसी संख्याएं जिसके साथ, जैसे मैंने कहा दस है, फिर मैंने कहा उन्नीस बीस, फिर मैंने कहा उनतीस तीस, उनचालीस और चालीस, उनचास और पचास, उनसठ और साठ, उनहत्तर और सत्तर, उन्यासी और अस्सी, उनब्बे और नब्बे, निन्यानब्बे और सौ, ये संख्याएं जो हैं इसमें भी कोई समास नहीं। लिखिए, फटाफट लिखिए। तो ये ध्यान रखिएगा, ऐसी संख्याएं जिसमें एक से लेकर के नौ तक हो, एक से लेकर के नौ तक कोई भी समास नहीं होता। इसका कारण क्या है, कोई बताएगा? सोचिए सभी लोग। क्योंकि समास में कम से कम कितने पद होने चाहिए बोलो, कितने पद होने चाहिए? यहां पर केवल एक में एक ही पद है, दो में पद एक ही है, तीन में भी दो पद नहीं है, तीन खुद एक ही पद है। इसलिए मैंने कहा कि एक से लेकर नौ तक की संख्याओं में कोई समास नहीं होता। और ऐसी संख्याएं जिनके अंत में क्या आ जाए बोलो, शून्य आ जाए और क्या आ जाए, नौ आ जाए, उनका विग्रह नहीं होता। इसलिए एक से नौ तक संख्या और ऐसी संख्या जिसके अंत में नौ आ जाए और शून्य आ जाए, वहां पर भी कोई समास नहीं होता। तो ये कितनी संख्याएं हैं मैंने आपके सामने लिख दी। बाकी जितनी भी संख्याएं हैं, दोनों पद यदि संख्यावाचक साथ में आते हैं तो वहां पर कौन सा समास होता है बोलो, इतरेतर द्वंद्व। कौन सा होता है? बहुत बार परीक्षा में पूछा गया, जैसे मैंने एक शब्द दिया पचपन, बोलो क्या दिया? अब ये पचपन जो शब्द है इसमें कौन सा समास है बोलो, इतरेतर द्वंद्व। क्या है बोलो? इसका विग्रह कैसे करोगे?
ये जो पांच था, पांच जो था ये क्या बन गया? अरे पांच जो शब्द था, पांच का समास करते हुए क्या बन जाता है? जैसे बच्चा और पन क्या बनेगा? क्या बनेगा बोलो? लकड़ी और हारा, पानी और घाट, हाथ और लेवा, हाथ लेवा नहीं हथलेवा। तो पांच के साथ पांच किसमें चेंज हुआ बताओ? पन में। और पचास किसमें चेंज हुआ? पांच तो पच में चेंज हुआ और पचास किसमें हुआ? पन में हुआ। तो पांच और पचास इसका विग्रह ऐसे करते हैं, ये ध्यान रखिएगा। और आ गया बीच में, और और के साथ में पहले छोटी संख्या का प्रयोग करते हैं और बाद में बड़ी संख्या का प्रयोग करते हैं। तो क्या हो गया? पांच और पचास। जैसे जिसको आप सभी लोग ये बोलो, इसको यदि मैं बुलाऊं कि ये क्या है संख्या, बताओ कितनी संख्या लिखी है मैंने ये, है? ये तिरसठ नहीं है, ये संख्या है, बोलो कितनी? तिरसठ। तो यहां पर तीन चेंज टू तिर और साठ चेंज टू सठ, तो इसका विग्रह हो जाएगा तीन और साठ। प्लस लगा दो बीच में, प्लस को सॉल्व करो तो और लगा दो, तीन और साठ। यदि मैं आपसे कहूं कि ये संख्या कितनी है बोलो, हैं? हाँ हो गई, मुझे ये पता है ना। यदि मैं आज मेरे हिंदी के विद्यार्थियों को यदि ये कहूं कि एक से लेकर के सौ तक गिनती लिख दो, तो सौ संख्या लिखोगे लेकिन पांच सौ अशुद्धियां लिखोगे, ऐसा मेरा मानना है। कितने हैं भाई? हैं? नो। ये देखिए, आप तो फिर भी थोड़ा ठीक बोल रहे हैं, है ना। ये संख्या है पा पच और हत्तर सत्तर जो है, यहां पर सत्तर चेंज टू हत्तर और पांच चेंज टू पच, पांच और सत्तर, और शब्द होता है पचहत्तर। बोलो क्या होता है? लेकिन इसको कुछ तो बोलते हैं पिचेतर, क्या बोलते हैं? और कुछ बोलते हैं पिचियोतर, क्या बोलते हैं? तो ये ध्यान रखिएगा, आप अपने आप को चेक कीजिएगा। हमारा स्वाध्याय, हमारा ज्ञान और हमारा आत्मबल और हमारा शिक्षा का स्तर क्या है और क्या हमें उसमें सुधार करना चाहिए। यदि आपका आत्मा से आवाज आए कि हाँ मुझे सुधार करना चाहिए, तो लग जाइए पढ़ने के अंदर, रात दिन एक कर दीजिएगा। योग कर्मसु कौशलम, क्योंकि जब आप विद्या के साथ अपना योग जोड़ लोगे तो कर्मों में आपको कुशलता मिलेगी, ये आप ध्यान रखिएगा। क्योंकि हमारा योग न जाने कहां कहां पर हो रहा है, और जब इधर उधर योग होता है तो ये गड़बड़ होता है, फिर इसको पिचोतर या पिचेतर ही बोलोगे। यदि मैंने एक, एक शब्द लिखा, बोलो कितना है ये?
तिरपन नहीं है महाराज, ये तिरपन है। यहां पर तीन चेंज टू तीर और पचास टेंस टू पन, प्लस का निशान लगाओ, बीच में और करो और लिखो तीन और पचास, कितने हो जाते हैं बोलो? तिरपन। तो इस प्रकार से ये जितनी भी संख्याएं हैं, यदि मैं इसको बोल दूं कि इस संख्या का उच्चारण करके बताओ, नो, ये शब्द है निन्यानबे, क्या है बोलो? अब हम कहते हैं ना, अब घर वालों को पता है क्या तुम्हें सौ तक गिनती नहीं आती? हाँ हाँ, तो पता नहीं चले उससे पहले सीख लो। वो बड़े खुश हो रहे हैं कि भाई आप जो है कोई स्नातक हैं, कोई स्नातकोत्तर भी हैं। स्नातक बहुत बड़ा नाम है, है ना, अभी कुछ एमए किए हुए थे। तो हमें ये ध्यान रखना होगा कि संख्याओं को, क्योंकि ये छोटी छोटी चीजें, देखिएगा मैंने एक संख्या लिखी, मैंने एक संख्या लिख दी, जैसे आ, बोलो ये क्या है? हम्म हम्म चालीस नहीं है बेटा, ये चालीस चेंज हो जाता है तालीस में, और उनका मतलब है एक कम, तो शब्द क्या बनेगा? उनतालीस। क्या बनेगा बोलो, क्या बनेगा? तो ये ध्यान रखो, इस तरह से कर सकते हो। बोलो हाँ या ना भाई, बाकी तो आपको करना पड़ेगा। जैसे मैंने कर दिया ग्यारह, बोलो क्या बोला, उच्चारण करो तो ग्यारह, बोलो ग्यारह नहीं, ग्यारह नहीं, ग्यारह बोलो। तो एक जो था एक चेंज हो गया ग्या में, और दस जो है, दस का रह बनता है, दह बनता है और लह बनता है, सोलह बोलो तो। तो सौ का क्या हुआ, सौ जो छह था वो तो सौ बन गया, और दस था वो ल बन गया, बीच में प्लस जोड़ दो, छह और दस, एक और दस ग्यारह। इसी तरह से दो का बा बनता है, दस का रह बनता है, बोलो क्या बनेगा? बारह। क्या बनेगा? तो ये समस्त प्रकार की वैज्ञानिकता यहां पर विद्यमान है। लेकिन हम यहां पर कितने लोग हैं जो ये जानते हैं कि भाई संख्याओं का निर्माण ऐसे होता है। हम हमारी समस्या क्या हो रही है कि हमें तो जैसा आ रहा है वैसा रटने से काम नहीं चलने वाला। परीक्षा हॉल से बाहर आकर के ये मत कहो कि इतनी बड़ी किताब पढ़ी थी कुछ नहीं आया, क्योंकि परीक्षक जब बनाएगा ढंग का पेपर तो उस वो किसी पुस्तक से, पाठ्य पुस्तक से नहीं, आप ही के आसपास में चलने वाली चीजें को वो लेकर के आता है। तिरपन शब्द शब्द, पचपन शब्द, इन समस्त शब्दों में मैंने वही शब्द यहां पर लिखे हैं जो किसी न किसी परीक्षा में पूछे गए हैं। बाकी तो मैं इसको पढ़ाऊं तो पूरा दिन लग जाएगा, बाकी आप अपने आप स्वाध्याय कीजिएगा। मैंने आपको एक चिंतन का एक तरीका दिया, उस चिंतन के तरीके को आपको आगे बढ़ाना है। द्वंद्व समास समाप्त होता है, बोलो कर सकते हो हाँ या ना? चलिए, जिनकी हाँ नहीं सुन पा रहा हूं उनकी हाँ अपने आप ही मैं मेरी तरफ से मान रहा हूं, है ना। चलिए, यहां पर ये तीन प्रकार के द्वंद्व थे, बोलो कौन कौन से थे? इतरेतर था, वैकल्पिक था और समाहार था। इतरेतर मैंने आपको दो संज्ञाओं का बता दिया, साथ साथ में जितने भी संख्यावाची पद हैं उसमें छोड़ देना एक से नौ, छोड़ देना ऐसा पद जिसके अंत में नौ आ जाए, छोड़ देना ऐसा पद जिसके अंत में शून्य आ जाए, बाकी सारे के सारे इतरेतर द्वंद्व बनेंगे। विलोम शब्द वाले वैकल्पिक द्वंद्व होते हैं और उसी प्रकार के अन्य वस्तुओं का समूह सूचित करने वाला क्या होता है बोलो? द्वंद्व होता है, आ, जो है वो आ, समाहार द्वंद्व होता है। अब देखिएगा ये तीन प्रकार के जो द्वंद्व थे उन तीनों प्रकार के द्वंद्वों को हमने बात करी। अब देखिएगा एक आगे वापस जो है हम उधर आ जाते हैं, पदों की प्रधानता के आधार पर हमने बात करी तो यहाँ पर चार होते हैं, लेकिन समास के कुल भेद पूछे तो कितने होते हैं बताओ? छह होते हैं। और वापस मूल पे लौट जाता हूं दो मिनट के लिए। वह जो ब्राह्मण था उस ब्राह्मण ने उस राजा भोज से कहा, बोलो क्या? द्वंद्वो अस्मि। हमने केवल इसको पढ़ा है, अभी किसको पढ़ा है? अभी बाकी दुनिया बाकी है, लेकिन आपको क्योंकि आज की कक्षा इतनी होगी इसलिए मैं इसका अर्थ बता करके फिर जो है अंतिम दूसरा आगे का सत्र जो होगा उसके अंदर इसकी बात करेंगे। उन्होंने कहा हे राजन द्वंद्वो अस्मि मानी हम दो हैं, और द्विमणि दो और गुमणि गाय, मुझे दहेज में ससुराल वालों ने क्या दे दी? क्योंकि पहले होंडा सिटी का प्रचलन नहीं था, गायें दी जाती थी क्योंकि धान धन धान्य के लिए जो है वो कृषि हुआ करती थी, और जो है दो गाय दे दी। तो द्वंद्वो अस्मि हम दो हैं और दहेज में क्या दे दी मुझे दो। और मत गए हे राजन ये तो ही अहम विप्रह निर्धनो अस्मि, मैं निर्धन ब्राह्मण हूं, अतः मेरे पास खाने को कुछ नहीं है। नित्यम मनि हमेशा ही अव्ययी भाव, अमनि नहीं व्यय मनि व्यय करने के लिए ऐसा भाव है, क्योंकि कुछ भी व्यय करने के लिए नहीं है, मेरा भार बढ़ गया है। एक पति आ, मैं अकेला था, पत्नी भी आ गई है, साथ में दो गायें दे दी, लेकिन उसके कथन से यूं प्रतीत होता है कि शायद गायें भी दूध, क्योंकि वो दुखी मन से कह रहा है कि अव्ययी भाव मेरे घर में, व्ययी भाव का मतलब व्यय होने वाला, तो ऐसे शब्द जो हमारी भाषा में जिनका व्यय नहीं होता, जिनको हम अविकारी कहते हैं, जो लिंग वचन कारक काल वाच्य पुरुष के अनुसार अपना रूप नहीं बदलते हैं, सदैव एक सम रहते हैं, एक समान रहते हैं, उसी का नाम ऐसे पदों को किसमें लेते हैं अपन? अव्ययी भाव में। और जिसके साथ में उपसर्ग लगे हो हम जानते हैं यथा है, तथा है, यावत है, तावत है, भर है, बे है, इस प्रकार के जितने भी उपसर्ग होंगे वो अव्ययी भाव। आगे की कक्षाओं में बात करेंगे। और वो यहां तक हो गया नित्यम अव्ययीभाव। तत्पुरुष, इसलिए है उसके पुरुष, किसके? षष्ठी तत्पुरुष हो जाएगा। तत्पुरुष समास के बारे में हमने बात करी थी। कर्मधारिय, मुझे कुछ काम दीजिए, मुझे कुछ, मैं क्यों आया हूं? आपसे वृत्ति मांगने के लिए आया हूं। कर्मधार्य, मुझे कुछ कर्म धारण कराओ। जहां पर दोनों पदों के मध्य विशेषण और विशेष्य का भाव होता है वहां पर कौन सा समास होगा? कर्मधार्य। विस्तार से आगे की कक्षा में बात करेंगे। ये ना हम, जिसके कारण, किसके कारण, जब मुझे तुम कर्म दोगे, येन मनी जिसके कारण, अहम मनी में श्याम मनी हो जाऊंगा। बहु का मतलब है बहुत, और व्रीहि मनी अन्न वाला, यहां पर बहु भी गौण है, गौण है और अन्न वाला भी गौण है। खुद के लिए उसने, विप्र ने अपने लिए किस पद का प्रयोग किया बोलो? बहुब्रीहि। जहां पर दोनों ही पद क्या हो जाए, ये भी अप्रधान ये भी अप्रधान, कोई तीसरा ही अर्थ प्रधान हो जाए, बोलो कौन सा होता है? बहुब्रीहि होता है। तो यह ध्यान रखिएगा। इस प्रकार उसने अपनी बात भी कह दी, और जब उसने कहा कि समासेन वद, समास के माध्यम से बोल, तो अपनी समस्या को भी बता दिया और समासों के बारे में भी बता दिया। और इसी के साथ जो है आज की कक्षा में संपूर्ण करता हूं। आगे की, आगे का जो सत्र होगा उसमें जो बाकी के जो समास रहे हैं उसके बारे में बात करेंगे। नमस्ते आप सभी को।